नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। आज हम अपनी इस वीडियो में ईवीएस के अगली स्लाइड में चर्चा करने जा रहे हैं, जिसमें कि हम पारिस्थितिकी पिरामिड के बारे में जानेंगे। अभी तक हमने जो भी पार्ट देखे हैं उस पार्ट का ये अगला पार्ट है, जिसमें हम देखेंगे इकोलॉजिकल पिरामिड के बारे में। एक्चुअल में अभी तक हमने जो है फूड चेन, फूड वेब को समझ लिया था। तो एक्चुअल में होता क्या है कि फूड चेन और फूड वेब को जब हम एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटर में शो करते हैं तो उसे क्या बोलते हैं हम लोग, इकोलॉजिकल पिरामिड या पारिस्थितिकी पिरामिड। ठीक है, तो देखिए चलिए इसको देखते हैं हम लोग इकोलॉजिकल पिरामिड को कि इसकी आवश्यकता क्यों पड़ी। जैसे कि आप लोगों ने फूड चेन को ड्रॉ किया था, ठीक, तो एक टिपिकल फूड चेन की अगर मैं यहाँ बात करूँ सबसे पहले तो उसमें क्या-क्या होता है, उसमें हमारे प्रोड्यूसर्स होते हैं, उसके बाद उसमें क्या होते हैं, हमारे हर्बीवोर्स होते हैं यानी शाकाहारी, फिर उसमें हमारे क्या होते हैं, कार्निवोर्स होते हैं यानी कि मांसाहारी, फिर उसमें होता है टॉप कार्निवोर्स हों यानी कि उच्च मांसाहारी, और फिर उसमें होते हैं ओमनीवोर्स यानी कि आपके सर्वाहारी। ठीक है, तो एक टिपिकल फूड चेन में ये सारी चीज़ देखने को हमें मिलती हैं। तो इकोलॉजिकल पिरामिड में इन्हीं को एक ग्राफ के फॉर्म में दिखाया जाएगा। तो सबसे पहले तो हम ये देख लेते हैं कि पिरामिड होता कैसा है। तो पिरामिड की जो अवधारणा है वो वास्तविक पिरामिड से ही ली गई है, जिसमें इसका आधार होगा वो कैसा होगा, चौड़ा होगा, और उत्तरोत्तर ऊपर जाने पर इसका जो ऊपर का भाग है वह सकरा होता चला जाएगा। इसका कारण ये है कि आधार भाग में हम दिखाते हैं हमेशा किसको, उत्पादकों को दिखाएंगे। यहाँ पर उत्पादक हमेशा यहीं पर होंगे। ठीक, तो ये हो गए आपके क्या, प्रोड्यूसर, उत्पादक, जिसमें कि आपके हरे पेड़ पौधे आएंगे। क्लियर। उस उत्पादक के बाद यहाँ पे फिर आएंगे आपके क्या, शाकाहारी जीव, यानी कि ऐसे जीव जो सीधे पेड़ पौधों को अपने भोजन के रूप में लेते हैं, जैसे अभी हाल हमने देखा क्या है हमारे हर्बीवोर्स। फिर यहाँ पे आएंगे हमारे क्या, मांसाहारी जीव, यानी कि हमारे क्या आ जाएंगे यहाँ पे, कार्निवोर्स। और यहाँ पर हमारे आ जाएंगे ओमनीवोर्स यानी कि सर्वाहारी। तो सर्वाहारी को यहाँ रख सकते हैं, या हम चाहें तो मित्रों यहाँ पर पहले आपके टॉप कार्निवोर्स को भी शो कर सकते हैं, और बाद में चाहें तो एक लेवल और बढ़ा करके हम इसको ओमनीवोर्स दिखा सकते हैं। तो पिरामिड एक्चुअल में ये देखा हमने क्या है, ये इसका हो गया ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन। क्लियर हो गया। अब आप सोचेंगे कि आधार भाग में प्रोड्यूसर को ही क्यों दिखाया गया, तो हमें पता होना चाहिए कि किसी भी फूड चेन में सबसे पहले जो ऊर्जा की जो एंटरिंग है, ऊर्जा जो सबसे पहले आती है वो कहाँ पहुँचती है, प्रोड्यूसर से। उसके बाद फिर हर्बीवोर्स, उसके बाद फिर कार्निवोर्स, उसके बाद फिर टॉप कार्निवोर्स या फिर ओमनीवोर्स। इस तरीके से ऊर्जा का प्रवाह देखने को हम लोगों को मिलता है।
ऊर्जा एक एक लेवल को पार करती हुई जाती है, ठीक है। और ये सब क्या है, ट्रॉफिक लेवल है। ये ट्रॉफिक लेवल फर्स्ट है, ये ट्रॉफिक लेवल सेकंड है, ये ट्रॉफिक लेवल थर्ड है और ये ट्रॉफिक लेवल फोर्थ है। मतलब देखा जाए ये प्राथमिक यानी कि पहला पोषण स्तर है, ये दूसरा पोषण स्तर है, ये तीसरा पोषण स्तर है, ये चौथा पोषण स्तर है। ट्रॉफिक लेवल हमेशा एनर्जी लेवल को भी शो करते हैं, पहले चीज़ क्लियर हो गया ना। तो अगर हम बात करें कि पिरामिड है क्या क्या एक्चुअल में, पिरामिड क्या है, तो ये ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है। क्या है ये? ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन, एक प्रकार का ग्राफ है इस पर हम चित्रण करते हैं। इसे बोलेंगे हम ग्राफ आधारित, मैं हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों लोगों को बना रहा हूँ, ग्राफ आधारित चित्रण। जो हिंदी मीडियम के बच्चे हैं वो भी समझेंगे और जो इंग्लिश मीडियम वाले हैं उन्हें भी कोई दिक्कत यहाँ में नहीं होने वाली है। तो ये क्या हो गया हमारा ग्राफ आधारित चित्रण। अगर इस बात करें इस अवधारणा को दिया किसने था, तो इस अवधारणा को देने वाले दो प्रमुख वैज्ञानिक थे जिन्होंने ये पूरा कॉन्सेप्ट हमारे सामने लेके आए थे, तो वो थे आपके G Evelyn, G Evelyn Hutchinson. Hutch company से आप याद रखिए हचिनसन, ठीक है। हच कंपनी सुनिए, बाद में जो हो गई थी वोडाफोन, वही, तो यहाँ से रखिए हचिनसन से। तो ई जी एवलिन हचिनसन और एक वैज्ञानिक और हैं साथ साथ में जिनका नाम है रेमंड लिंडेमैन, यानी कि आर लिंडेमैन. ये वही वैज्ञानिक हैं जिन्होंने 10% ऊर्जा का नियम भी दिया था। तो ये एक्चुअल में 10% एनर्जी लॉ देने वाले भी हैं और इन्होंने इनके साथ मिलकर के इकोलॉजिकल पिरामिड जैसी अवधारणा को भी दिया हुआ था। तो परीक्षा में अगर पूछा जाता है कि इकोलॉजिकल पिरामिड क्या है, तो आप टिक करेंगे ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है, यानी कि ग्राफ आधारित चित्रण है, पहली चीज़ है। इसके बेसल पार्ट में क्या होते हैं, तो इसके जो है जो चौड़ा वाला हिस्सा होगा वहाँ पर क्या रखते हैं हमेशा, प्रोड्यूसर को रखा जाएगा। अगर पिरामिड बन रहा है हमारा सीधा, पिरामिड हमारा उल्टा ही बनेगा, तब भी हम जो है इसके नीचे वाले हिस्से में, बेस वाले पार्ट में हमेशा प्रोड्यूसर को रखेंगे। पिरामिड चाहे सीधा बने और चाहे पिरामिड उल्टा बने। अगर पिरामिड इस तरीके से बना हुआ है तो सीधा बना हुआ है, तब भी यहाँ पर क्या रखेंगे हम लोग, प्रोड्यूसर्स को, क्लियर। और अगर पिरामिड कैसा बना है, उल्टा बना है, तब भी यहाँ पे क्या रखेंगे हम लोग, प्रोड्यूसर्स को। जैसे कि अगर मैं बात करूँ वनों के पारितंत्र की या घास स्थलीय पारितंत्र की या फसल स्थलीय पारितंत्र की, तो वो सब कैसे बनेंगे, सीधे बनेंगे। लेकिन अगर मैं बात करूँ आपसे एक पेड़ की, तो चूँकि पेड़ कितना है, एक ही है, तो वो यहाँ रखा जाएगा। पेड़ पर रहने वाले पक्षी ज़्यादा हो जाएंगे तो वो यहाँ हो जाएंगे, और पक्षियों पर रहने वाले जो परजीवी हैं वो और ज़्यादा हो जाएंगे तो वो यहाँ रखे जाएंगे। तो इस प्रकार से मतलब कहने का ये है कि पिरामिड सीधा भी बनता है और पिरामिड उल्टा ही बनता है, लेकिन ऊर्जा का पिरामिड हमेशा कैसा बनेगा, सीधा। तो वो सारे हम टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं इस वीडियो में कि कब सीधा बनेगा कब उल्टा बनेगा। आप केवल मेरे साथ बने रहिए और उसके बाद आपको पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब हम यहाँ पर देखेंगे टाइप ऑफ पिरामिड, इनके प्रकार कितने होते हैं। टाइप्स ऑफ इकोलॉजिकल पिरामिड, यानी कि आपके जो पारिस्थितिकी पिरामिड हैं उनके यहाँ पर हम टाइप पढ़ेंगे। तो ये तीन टाइप के होते हैं। एक आपका जो होता है वो है आपका जीव संख्या का पिरामिड। कौन सा होता है आपका? जीव संख्या का पिरामिड, यानी कि ऐसा पिरामिड जिसमें हम जीवों की संख्या को शो करते हैं, इनकी पिरामिड ऑफ नंबर्स, इसे हम लोग क्या बोलेंगे? पिरामिड ऑफ नंबर्स। एक होता है जीव भार का पिरामिड, इसे बोलते हैं पिरामिड ऑफ बायोमास, ठीक है। और एक होता है आपका ऊर्जा का पिरामिड, इसे बोलते हैं हम लोग पिरामिड ऑफ एनर्जी, ठीक। तो जीव संख्या में क्या करेंगे हम? जीवों की संख्या का करेंगे चित्रण। जीव भार में हम जीवों के भार के आधार पर बनाएंगे पिरामिड, और ऊर्जा वाले में हम ऊर्जा के प्रवाह को शो करेंगे। तो यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में क्वेश्चन यहीं से देखो बनेगा। होता क्या है कि जो आपका जीव संख्या का पिरामिड है और जो जीव भार का पिरामिड है, यानी कि जीव संख्या और जीव भार, ये दोनों पिरामिड सीधे व उल्टे बन सकते हैं। सीधे बनेंगे और उल्टे भी बनेंगे। जैसे कि अगर अधिक भार है तो सीधा बन जाएगा, और अगर प्रोड्यूसर कम भार में है तो उल्टा बनेगा। अधिक संख्या में प्रोड्यूसर है तो सीधा बनेगा, कम संख्या में प्रोड्यूसर है तो उल्टा बनेगा। लेकिन आपका जो ऊर्जा का पिरामिड है, क्या कहा बच्चों, जो आपका ऊर्जा का पिरामिड है ना, ये वो सदैव सीधा बनता है। तो एक नंबर का प्रश्न यही हमेशा आता है कि ऊर्जा का जो पिरामिड है वो कैसा बनता है। ऊर्जा का पिरामिड कैसा बनता है? तो भाई ऊर्जा का पिरामिड बनता है कैसा? सदैव सीधा, यानी कि ऑलवेज इन इरेक्ट पोजीशन, ठीक ना, सीधा बनेगा हमेशा। कारण ये है कि एक प्लांट हो, प्रोड्यूसर संख्या में एक हो या हज़ार हो, प्रोड्यूसर भार में बहुत कम हो या ज़्यादा हो, ऊर्जा का प्रवाह जो है हमेशा प्रोड्यूसर से स्टार्ट होगा, यानी कि आपके उत्पादकों से ही ऊर्जा का प्रवाह अगले पोषण स्तरों तक होगा। जैसे कि एक पिरामिड मैंने बनाया ये आपका, समझते हैं पहले ऊर्जा का पिरामिड। हमने यहाँ देखा कि यहाँ पर आपके उत्पादक संख्या में बहुत ज़्यादा है, उसको खाने वाले हिरन और भी कम हैं और शेर और भी कम है। तो ये आपके हो गए उत्पादक, जिसमें आपके हरे पेड़ पौधे हो जाएंगे, इसमें आपके हो गए हिरन और इसमें आपके क्या हो गए हैं, शेर। क्लियर। तो एक ये ले लिया हमने और एक हम बना लेते हैं यहाँ पे क्या, उल्टा पिरामिड। यहाँ पे कहते हैं यहाँ पर एक पेड़ है, उस पर रहने वाले दस पक्षी हैं, दस पक्षियों पर रहने वाले सौ परजीवी हैं, यानी कि पैरासाइट हो गए आपके। अब यहाँ पे देखो ये भी क्या है, उत्पादक है, यहाँ पर एक ही है। ये कैसी हैं, दस चिड़िया हमारी, ये हमारे शाकाहारी हैं जो इसी पेड़ के फलों पर रहेंगे, ठीक है। अब हम क्या देखते हैं कि यहाँ पर भी उत्पादकों पे से ही स्टार्ट हुआ एनर्जी लेवल। तो पहले जो है ऊर्जा ऊर्जा को क्या, सोलर लाइट को इन्होंने ट्रैप किया, बनाया भोजन, और फिर यहाँ से हिरन ने किसे खाया, पेड़ पौधों को, तो ऊर्जा कहाँ पहुँच गई, हिरन के पास। फिर किसने खाया, शेर ने खाया हिरन को, तो ऊर्जा कहाँ पहुँच गई, शेर के पास। तो इस तरीके से ऊर्जा पहुँच रही है ना। और यहाँ पर भी देखो भले ही पेड़ एक है, पिरामिड यहाँ पे दिखाया जा रहा है उल्टा, तो ये ऊर्जा का प्रवाह सीधा ही होगा। सबसे पहले ऊर्जा कहाँ, उत्पादक से कहाँ पहुँचेगी, शाकाहारी चिड़ियों के पास, और वहाँ से फिर कहाँ पहुँच जाएगी, आपके इनके पैरासाइट के पास। तो दोनों ही स्थितियों में हम क्या देखते हैं कि एक्चुअल में जो ऊर्जा का प्रवाह है वो तो एक दिशा में ही है। ऊर्जा का जो प्रवाह है वो कैसा है, एक दिशा में है ना, वो है यूनी डायरेक्शनल। इसका मतलब क्या है, यही वजह है कि भाई ऊर्जा का जो पिरामिड है वो कैसा बनेगा, हमेशा सीधा बनाया जाएगा। किसी भी स्तर के, किसी भी प्रकार के पारिस्थितिक तंत्र को आप ले लीजिए, ऊर्जा का जो पिरामिड है वह सदैव सीधा ही बनाया जाएगा। ठीक है, चलिए एक दो एग्जाम्पल देखते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं जीव संख्या का पिरामिड। जीव संख्या का पिरामिड यानी कि पिरामिड ऑफ नंबर। ठीक है, इसमें हम क्या देखते हैं कि इसको बनाएंगे तो ये सीधा भी बन सकता है और उल्टा भी बन सकता है। इसमें होता क्या है, ये जीवों की संख्या के आधार पर बनता है, जीवों की संख्या के आधार पर। ठीक है, जीवों की संख्या क्या होगी, अगर प्रोड्यूसर उत्पादक अधिक हैं तो सीधा बनेगा। ठीक है, अब ये बनता कैसा है, ये बनेगा दो प्रकार से, एक तो बनेगा आपका सीधा और एक कैसा बनेगा ये आपका उल्टा।
ठीक है ना। सीधे और उल्टे ये दोनों बनते हैं। थोड़ा सा प्रयास समझने का कीजिए आप लोग, कोई दिक्कत नहीं होगी। सीधा कब बनता है? जब उत्पादक कैसे होंगे? ज़्यादा मात्रा में होंगे, ठीक है। सौ पेड़ हैं, दो सौ पेड़ हैं, ठीक, और उनको खाने वाले हिरन पता पड़ा पचास ही हैं, उन्हें खाने वाले जो शेर हैं वो दस ही हैं। तो सीधा कब बनेगा? जब उत्पादक ज़्यादा होंगे और जो शाकाहारी होंगे वो उत्पादकों से कैसे हो जाएंगे? कम। और जो मांसाहारी हो जाएंगे वो शाकाहारियों से क्या हो जाएंगे? और कम। क्लियर हो गया ना। यानी कि सौ पेड़, सौ पेड़ को खाने वाले पचास हिरन और पचास हिरनों खाने वाले दस शेर। तो इस प्रकार से जब संख्या देखेंगे तो कैसा बन जाएगा? ये सीधा बन जाएगा। उल्टा कब बनेगा? जब उत्पादक कैसे होंगे? कम। एक पेड़, एक पेड़ पर रहने वाली जो चिड़ियाँ हैं, जो बर्ड हैं, जिन्हें हम बोलेंगे शाकाहारी, वो कैसे हैं? ज़्यादा। और इन चिड़ियों पर रहने वाले जो परजीवी हैं, पैरासाइट्स, वो कैसे आएंगे? और ज़्यादा। तो कैसा बन जाएगा ये हमेशा? उल्टा। यहाँ पे ये क्या हो गया? एक पेड़ हो गया, इस एक पेड़ पर रहने वाली दस चिड़ियाँ, दस चिड़ियों पर रहने वाले सौ परजीवी। तो यहाँ पे देखो ये कैसा बन गया? उल्टा बन गया ना। ये कैसा है? जीव संख्या का पिरामिड है। अब आपको उल्टा क्यों बनाया? किसी भी पिरामिड के आधार पर हमेशा उत्पादक होंगे। क्या होंगे? पिरामिड के आधार भाग पर, जो उसका आधार भाग होगा, बेसल पार्ट होगा, सबसे नीचे वाला, ये यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। देखो ये क्या हो गया, यहाँ पर हमेशा उत्पादकों को रखा जाएगा। ये कान में गांठ लगा लो, एक नंबर का प्रश्न है, most important, very very important, एक नंबर में आता है, ठीक है ना। तो इसका आधार भाग ये हो गया, तो यहाँ पर हमने क्या रखा? उत्पादक को, तो एक हो गया। तो ये एक्चुअल में कैसा बन गया? ये बन गया हमारा उल्टा। और अगर हम यही बात करें इसकी, अगर हम बात कर लें किसकी, सीधे वाले की, तब हम क्या देखेंगे, इसके आधार भाग में क्या होगा? तो भाई आधार भाग में तो है पता है उत्पादक होंगे। अभी हमने हाल पढ़ा कि किसी भी पिरामिड के आधार भाग में हमेशा क्या रखेंगे हम, उत्पादकों को रखेंगे। तो यहाँ पर उत्पादक हो गए हैं। अब हमने मान लिया कि यहाँ उत्पादक कितने थे, सौ थे, और उन्हें खाने वाले हिरण कितने थे, पचास थे। उन्हें खाने वाले जो शेर हैं वो कितने हैं, दस हैं। तो भैया सौ तो हो गए तुम्हारे क्या, प्लांट हो गए, यानी कि आपके उत्पादक हो गए। पचास क्या हो गए हमारे, हिरण हो गए। उन्हें खाने वाले शेर कितने हो गए हैं, दस हो गए हैं। तो हम क्या देखते हैं कि ये कैसा बना, ये बना है सीधा, क्योंकि इसके आधार भाग में जो प्रोड्यूसर हैं वो बहुत ज़्यादा हैं, जो आपके हर्बीवोर्स हैं वो उससे कम है, और जो कार्निवोर्स हैं वो उससे भी कम है। तो ये क्या हो गया, जीव संख्या में अगर उत्पादक अधिक हैं, क्या हुआ, जीव संख्या के पिरामिड में उत्पादक अधिक हैं और मांसाहारी बहुत कम है, तो वो हमेशा कैसा बनेगा, सीधा बनेगा, ठीक है ना। और जीव संख्या के पिरामिड में अगर उत्पादक कैसे हैं, कम हैं, और जो मांसाहारी हैं या आप मान लेते हैं ऐसे जीव जो उन पर निवास करते हैं, उन पर भोजन के आश्रित हैं, उन्हें क्या वो ज़्यादा हैं, तो कैसा बनेगा हमेशा ये उल्टा। यही वजह है कि जीव संख्या का पिरामिड सीधा और उल्टा दोनों प्रकार का बन सकता है। क्लियर हुआ, समझ आ गया आप लोगों को। चलिए आप देखते हैं हम लोग क्या, जीव भार का पिरामिड। सेकेंड नंबर पे जो आपका था वो है जीव भार का पिरामिड। अब यहाँ पे देखो क्या लोचा है वो समझते हैं हम लोग। जीव भार के पिरामिड में देखेंगे तो एक्चुअल में क्या होता है कि ये भी आपका बिल्कुल सेम वैसा ही है, सीधा उल्टा बनेगा। तो ये सीधा बन सकता है पहली चीज़ दोस्तों, और ये उल्टा भी बन सकता है, ठीक है। तो सीधा उल्टा ये भी बनेगा जीव भार का। और इसमें होता क्या है, इसकी जो प्रमुख पहचान है वो जीवों के भार के आधार पर बनेगा। ये कैसे बनेगा, जीवों के भार के आधार पर, यानी कि जीवों के हम भार को ले लेंगे फिर बनाएंगे। तो देखो भाई, ये सीधा कब बन सकता है और उल्टा कब बन सकता है, उस चीज़ को भी यहाँ समझ लीजिए आप लोग। एक बार समझ में आ गया ना तो रटना रटना नहीं पड़ेगा। कब बनेगा सीधा यानी कब इरेक्ट होगा, अपवर्ड होगा, कब बनेगा उल्टा यानी कि ये डाउनवर्ड्स होगा, ठीक है। अब देखते हैं सीधा कब बनेगा, जब उत्पादक कैसे होंगे, उत्पादकों का भार कैसा है, बहुत ज़्यादा है, ठीक। उत्पादकों पर निर्भर रहने वाले जो शाकाहारी हैं उनका भार कैसा हो जाएगा, कम। यह भार वाली बात हो रही है, ध्यान रखना, वहाँ संख्या था, यहाँ पे क्या है, भार। और जो मांसाहारी हैं उनका भार इन शाकाहारियों से क्या जाएगा, कम। तो बहुत कॉमन सी बात यह है, अगर जिनकी संख्या कम होती जा रही है तो यार भार तो कम होगा ना। सोचने वाली बात, दस पेड़ हैं इतने बड़े बड़े हैं, या दस जो है हर्ब्स हैं, उसके बाद जो है उस पर पाँच हिरनी बच्चे हैं, तो हिरन चूँकि कम हो गए हैं तो भार कम हो जाएगा, और एक ही शेर खा रहा है लोगों को तो उसका और भार भार कम हो जाएगा। तो सीधी बात है, अगर उत्पादकों की संख्या ज़्यादा है तो उनका भार ज़्यादा होगा। भाई किसी भी खेत की पूरी फसल को आप तौल लीजिए, फसल ज़्यादा ही होगी उस पर घूमने वाले गाय भैंसों से, और उनको खाने वाले जो भी आपके कार्निवोर्स होंगे उनकी और संख्या कम हो जाएगी तो उनका भार कम हो जाएगा। तो भैया भार तो कम हो ही गया। और उल्टा कब बनता है, जब उत्पादक कैसे होते हैं, उत्पादकों का भार हो जाए अचानक से कम, उत्पादकों का जो भार है वो क्या जाएगा, कम। ये तब होता है, एक छोटे से प्लांट की बात चल रही है, ठीक है। और शाकाहारी हैं वो खाने वाले कैसे हैं, ज़्यादा हैं। जैसे कि आपके घर के बाहर एक गुड़हल का पेड़ लगा हुआ है, उसे जो है एक गाय खा रही है, तो गुड़हल तो एक ही था ना, उसका भार कम हो जाएगा। उस पर जो आपकी गाय है, ठीक है ना, या बकरी जो खा रही है उसको, वो कहें चलो गाय नहीं बकरी खिला देते हैं, तो उसका ज़्यादा हो जाएगा भार।
ठीक। और उसके बाद क्या हो जाएगा, उस बकरी को खाने वाला भी कोई बड़ा जीव देख लेते हैं हम, लकड़बग्गा आ गया यार, भेड़ा आ गया, तो वो उसका और ज़्यादा हो जाएगा। तो हम क्या मानते हैं, ये बन गया आपका कैसा, उल्टा। तो फिर ये बन जाएगा उल्टा, क्योंकि यहाँ वो प्लांट एक था, उसका कम था, उस पर रहने वाले शाकाहारी का भार ज़्यादा था और उसको खाने वाले मांसाहारी का और ज़्यादा। वहीं ये देखते हैं तो यहाँ पे क्या होता है, एक खेत के सभी प्लांट्स की जो भार है वो बहुत ज़्यादा है, उस पर भोजन के लिए निर्भर होने वाले शाकाहारी जीव है उनका भार उससे कम होगा और जो मांसाहारी उसका उससे कम हो जाएगा। तो ये कैसा बन गया आपका, सीधा, और ये कैसा बन गया आपका, उल्टा। इतनी सी बात थी। तो इस पूरे पैटर्न पे जो हमें समझने वाली बातें हैं उनको डिस्कस कर लेते हैं एक बार हम फिर से शॉर्ट शॉर्ट में। पहला तो ये है कि ऊर्जा का पिरामिड कैसा बनेगा, एक नंबर क्वेश्चन ये आने वाला है आपका, तो आप टिक करेंगे कैसे, सीधा, सदैव सीधा, ठीक है। दूसरा नंबर ये है कि ऊर्जा का जो प्रवाह है वो कैसा होता है, वो होता है हमेशा कैसा, एक दिशी होता है। कैसा होता है हमेशा, एक दिशी, यानी कि यूनी डायरेक्शनल। उसके बाद अगला है जीव संख्या एवं जीव भार का पिरामिड बन सकता है। तो कैसा बन सकता है, उल्टा भी बन सकता है और सीधा भी बन सकता है। उसके बाद पूछेंगे एक पेड़ का पिरामिड कैसे बनेगा, एक पेड़ का पिरामिड पर बात करें जीव संख्या के आधार पर, तो कैसा बनेगा, ये हमेशा उल्टा ही बनेगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन है वो ये है कि पिरामिड के आधार भाग पर, उसके जो बेसल पार्ट पर जो है, पिरामिड के आधार पर यानी कि सबसे उसका जो बेस है उस पर सबसे पहले क्या रखे जाएंगे, वो हमेशा उत्पादक ही रखे जाएंगे, ठीक है। चाहे पिरामिड सीधा हो जीव संख्या का या पिरामिड उल्टा हो जीव संख्या जीव भार का, उल्टा सीधा कैसा भी हो, उत्पादक हमेशा उसके बेसल पार्ट पर ही रखे जाएंगे, नीचे वाले हिस्से पर ही हमेशा ये आपके उत्पादक होंगे। क्लियर हो गया? तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, शेयर करें। Thank you.